हेलो, स्वागत है आपका AK classes jaipur चैनल पर। मेरा नाम है अजय कुमार। आज का हमारा टॉपिक है सभी एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है राष्ट्रीय खेल पुरस्कार। यहाँ से प्रश्न आपके एग्जाम में ज़रूर पूछे जाएंगे, वीडियो को ध्यान से ज़रूर देखिएगा। राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2023 की घो-, तेईस की इसकी घोषणा की गई थी दिसंबर 2023 में, और अब 9 जनवरी 2023 को सुबह 11 बजे भारत के राष्ट्रपति जी के द्वारा राष्ट्रपति भवन में राष्ट्रीय खेल पुरस्कार दिए जा चुके हैं। तो यहाँ से प्रश्न एग्जाम में जरूर पूछे जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय खेल पुरस्कार कितने प्रकार के होते हैं? आंसर हो जाएगा 6 प्रकार के। राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 6 प्रकार के होते हैं। देखते हैं, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार, अर्जुन पुरस्कार, द्रोणाचार्य पुरस्कार, लाइफ टाइम अचीवमेंट के लिए ध्यानचंद पुरस्कार, राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार और मौलाना अबुल कलाम आजाद एम ए के ट्रॉफी। ये इन 6 राष्ट्रीय खेलों को मिलाकर, इन 6 खेलों को मिलाकर राष्ट्रीय खेल पुरस्कार होते हैं और कितने? 6 प्रकार के। भारत में खेल के क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान देने के लिए राष्ट्रीय खेल पुरस्कार दिए जाते हैं, जिसमें खिलाड़ियों, कोचों एवं संगठनों को उनकी उपलब्धियां और भारत खेलों के विकास में योगदान के लिए 6 अलग-अलग पुरस्कारों से सम्मानित किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2023 के राष्ट्रीय खेल पुरस्कारों National sports award 2023 की घोषणा किस मंत्रालय द्वारा की गई? आंसर हो जाएगा हमारा युवा कार्यक्रम और खेल मंत्रालय के द्वारा की गई। युवा कार्यक्रम और खेल मंत्रालय ने राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2023 की घोषणा की है। राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2023 9 जनवरी 2024 को सुबह 11 बजे राष्ट्रपति, भारत के राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू, श्रीमती द्रौपदी मुर्मू के द्वारा राष्ट्रपति भवन में प्रदान किए गए थे। ये अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय खेल पुरस्कारों को किसके द्वारा वितरित किया जाता है? तो किसके द्वारा वितरित किया जाता है? आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति के द्वारा। यह है हमारी श्रीमती द्रौपदी मुर्मू राष्ट्रपति जी है, इनके द्वारा राष्ट्रीय खेल पुरस्कार वितरण किए गए। अगला क्वेश्चन है, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड 2023 कितने खिलाड़ियों को मिला? आंसर हो जाएगा 2 खिलाड़ियों को मिला मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड 2023।
मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे से उन्नीस सौ बानवे में की गई थी। यह खिलाड़ियों को पिछले चार वर्षों की अवधि में किसी खिलाड़ी द्वारा सबसे उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए दिया जाता है। पुरस्कार में एक पदक, एक प्रमाण पत्र और 25 लाख का नगद पुरस्कार शामिल है। अगला क्वेश्चन है, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड 2023 से किन किन खिलाड़ियों को सम्मानित किया गया है? तो कितने खिलाड़ियों को? दो खिलाड़ियों को, एक चिराग शेट्टी और सात्विक साईराज रंकी रेड्डी, ये बैडमिंटन के खिलाड़ी हैं। सात्विक साईराज रंकी रेड्डी, इनको दो खिलाड़ियों को मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड 2023 से सम्मानित किया गया है। अगला क्वेश्चन है, अर्जुन पुरस्कार क्यों प्रदान किया जाता है? आंसर हो जाएगा, खेलों में गौरव बढ़ाने के महत्वपूर्ण योगदान के लिए अर्जुन पुरस्कार प्रदान किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, अर्जुन पुरस्कार की शुरुआत किस वर्ष हुई? आंसर हो जाएगा, अर्जुन पुरस्कार की शुरुआत उन्नीस सौ इकसठ में हुई थी। अगला क्वेश्चन है, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नया नाम क्या रखा गया? तो आंसर हो जाएगा मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार को पहले राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के नाम से जाना जाता था। अगला क्वेश्चन है, अर्जुन पुरस्कार के अंतर्गत प्रत्येक पुरस्कार विजेता को कितनी धनराशि प्रदान की जाती है? आंसर हो जाएगा पंद्रह लाख रुपए। अर्जुन पुरस्कार के अंतर्गत प्रत्येक पुरस्कार विजेता को पंद्रह लाख रुपए की धनराशि प्रदान की जाती है। अगला क्वेश्चन है, खेल मंत्रालय द्वारा अर्जुन पुरस्कार 2023 के लिए कितने खिलाड़ियों को सम्मानित किया गया था? आंसर हो जाएगा 26 खिलाड़ियों को खेल मंत्रालय के द्वारा अर्जुन पुरस्कार 2023 के लिए सम्मानित किया गया था। अर्जुन पुरस्कार अर्जुन पुरस्कार की स्थापना होती है 1961 में की गई। यह पिछले चार वर्षों की अवधि में लगातार उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए खिलाड़ियों को दिया जाता है। पुरस्कार में अर्जुन की एक कांस्य प्रतिमा दी जाती है, प्रमाण पत्र दिया जाता है, औपचारिक पोशाक और पंद्रह लाख रुपए का नगद पुरस्कार दिया जाता है। तो अर्जुन पुरस्कार 26 खिलाड़ियों को दिया गया। कौन कौन से वो 26 खिलाड़ी हैं? तो चलिए देखते हैं। अर्जुन पुरस्कार 2023 कुल खिलाड़ी कितने हैं? 26। ओजस प्रवीण देवताले हैं जो तीरंदाजी के खिलाड़ी हैं, इनको अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया। अदिति गोपीचंद स्वामी हैं, तीरंदाजी की खिलाड़ी हैं, इनको भी अर्जुन पुरस्कार दिया गया। मुरली श्रीशंकर हैं, ये एथलेटिक्स के खिलाड़ी हैं, इनको दिया गया था अर्जुन पुरस्कार। पारुल चौधरी हैं, ये भी एथलेटिक्स की खिलाड़ी हैं, इनको भी दिया गया अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया। मोहम्मद हुसामुद्दीन, ये बॉक्सर के खिलाड़ी हैं, इनको भी अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। आर वैशाली हैं, शतरंज की खिलाड़ी, आप फोटो देख सकते हैं। मोहम्मद शमी है, ये क्रिकेट के खिलाड़ी हैं, इनको दिया गया।
अनुष अग्रवाल घुड़सवारी के लिए दिया गया था इनको। दिव्यकृति सिंह ये घुड़सवारी ड्रेसेज के लिए दिया गया इनको। और दीक्षा डागर ये गोल्फ की खिलाड़ी है, इनको भी अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया। कृष्ण बहादुर पाठक ये हॉकी की खिलाड़ी हैं। सुशीला चानू ये भी हॉकी की खिलाड़ी हैं। पवन कुमार कबड्डी के खिलाड़ी हैं ये। रितु नेगी ये भी कबड्डी से संबंधित हैं और इन्हें भी अर्जुन पुरस्कार दिया गया था। नसरीन ये खो खो के खिलाड़ी हैं, इनको अर्जुन अवार्ड मिला। पिंकी लॉन बॉल्स की खिलाड़ी हैं, इनको भी अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया गया। ऐश्वर्या प्रताप सिंह तोमर ये शूटिंग के खिलाड़ी हैं, इनको भी अर्जुन अवार्ड दिया गया। ईशा सिंह शूटिंग के लिए दिया गया था। हरिंदर पाल सिंह स्क्वैश के लिए दिया गया था। अयिका मुखर्जी इनको टेबल टेनिस के लिए अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया गया था। सुनील कुमार इनको रेसलिंग के लिए दिया गया था। अंतिम अंतिम जी को रेसलिंग के लिए दिया गया था। रोसी बीना देवी इनको वुशु के लिए दिया गया था और शीतल देवी को पैरा आर्चरी के लिए अर्जुन पुरस्कार से नवाजा गया था। अजय कुमार ये ब्लाइंड क्रिकेट थे और प्राची यादव इनको पैरा कैनोइंग के लिए दिया गया, अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया। ये 26 खिलाड़ी थे। अगला क्वेश्चन है, खिलाड़ियों को उत्तम प्रशिक्षण देने के लिए व्यक्तियों को कौन सा पुरस्कार प्रदान किया जाता है? मतलब कोचों के लिए कौन सा प्रदान किया जाता है? तो आंसर हो जाएगा द्रोणाचार्य पुरस्कार। कोचों के लिए द्रोणाचार्य पुरस्कार दिया जाता है, खिलाड़ियों को उत्तम प्रशिक्षण देने के लिए दिया जाता है द्रोणाचार्य पुरस्कार। अगला क्वेश्चन है, द्रोणाचार्य पुरस्कार लाइफ टाइम श्रेणी के अंतर्गत द्रोणाचार्य पुरस्कार दो श्रेणियों में दिया जाता है, एक लाइफ टाइम श्रेणी और एक नियमित श्रेणी के अंतर्गत। ये लाइफ टाइम पूछा है, लाइफ टाइम श्रेणी के अंतर्गत प्रत्येक पुरस्कार विजेता को कितनी धनराशि प्रदान की जाती है? तो आंसर हो जाएगा हमारा पंद्रह लाख रुपए। लाइफ टाइम श्रेणी के लिए पंद्रह लाख रुपए दिए जाते हैं और नियमित श्रेणी के लिए दस लाख रुपए की राशि दी जाती है। अगला क्वेश्चन है, द्रोणाचार्य पुरस्कार की शुरुआत किस वर्ष हुई? आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ पिचासी ईस्वी में द्रोणाचार्य पुरस्कार की शुरुआत हुई थी। द्रोणाचार्य पुरस्कार की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ पिचासी में की गई। यह प्रतिष्ठित अंतर्राष्ट्रीय आयोजनों में पदक विजेता तैयार करने के लिए प्रशिक्षकों को दिया जाता है। पुरस्कार में द्रोणाचार्य की एक कांस्य प्रतिमा, एक प्रमाण पत्र और औपचारिक पोशाक और पंद्रह लाख रुपए का नगद पुरस्कार शामिल है।
द्रोणाचार्य पुरस्कार 2023 नियमित श्रेणी कितनी राशि दी जाती है? नियमित श्रेणी में 10 लाख रुपए की नगद राशि दी जाती है। में कितने कोचों को दिया गया? तो कितने कोचों को दिया गया? आंसर हो जाएगा नियमित श्रेणी में 5 कोचों को दिया गया था। द्रोणाचार्य पुरस्कार 2023 में नियमित श्रेणी में 5 कोचों को दिया गया। यदि कोई एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए कि द्रोणाचार्य पुरस्कार 2023 कितने कोचों को दिया गया, तो कुल मिला के 8 कोचों को दिया गया, 5 नियमित श्रेणी के और 3 लाइफ टाइम श्रेणी के, कुल मिला के 8 कोचों को दिया गया द्रोणाचार्य पुरस्कार 2023। द्रोणाचार्य पुरस्कार 2023 नियमित श्रेणी के कुल 5 कोचों को दिया गया। कोच के नाम देख सकते हैं, ललित कुमार जी हैं, कुश्ती के कोच हैं, आर बी रमेश हैं, शतरंज के कोच हैं, महावीर प्रसाद सैनी हैं, पैरा एथलेटिक्स के कोच हैं, शिवेंद्र सिंह हैं, ये हॉकी के कोच हैं, और गणेश प्रभाकर देवरुख कर हैं, ये मलखम के कोच हैं। और इन पांचों कोचों को नियमित श्रेणी द्रोणाचार्य पुरस्कार 2023 में नियमित श्रेणी में दिया गया था। द्रोणाचार्य पुरस्कार 2023 लाइफ टाइम श्रेणी के 3 कोचों को दिया गया है। कौन कौन से हैं? जसप्रीत सिंह ग्रेवाल हैं, ये गोल्फ के हैं, भास्करन ई ये कबड्डी के कोच हैं, और जयंत कुमार पुसीलाल ये टेबल टेनिस के खोले। इनको लाइफ टाइम श्रेणी के लिए द्रोणाचार्य पुरस्कार से नवाजा गया। ध्यानचंद लाइफ टाइम पुरस्कार 2023 कितने खिलाड़ियों को दिया गया? तो 3 खिलाड़ियों को ध्यानचंद लाइफ टाइम पुरस्कार दिया गया था। ध्यानचंद पुरस्कार की स्थापना होती है वर्ष 2002 में। यह खेल विकास में आजीवन योगदान के लिए व्यक्तियों को दिया जाता है। पुरस्कार में एक ध्यानचंद प्रतिमा, एक प्रमाण पत्र, औपचारिक पोशाक और 10 लाख रुपए का नगद पुरस्कार शामिल है। ध्यानचंद लाइफ टाइम पुरस्कार 2023 में 3 को दिया गया। खिलाड़ी के नाम है 3 खिलाड़ियों के। मंजूषा कंवर हैं, ये बैडमिंटन की खिलाड़ी हैं, विनीत कुमार शर्मा हैं, ये हॉकी की खिलाड़ी हैं, और कविता सेल्वराज है, ये कबड्डी की खिलाड़ी है। इनको ध्यानचंद लाइफ टाइम पुरस्कार 2023 दिया गया 3 खिलाड़ियों को। अगला क्वेश्चन है, मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी 2023 किस यूनिवर्सिटी को दिया गया था? आंसर हो जाएगा गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी अमृतसर को मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी 2023 दिया गया था। मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी की स्थापना होती है वर्ष 1956 में और 1957 में की गई थी। यह विश्वविद्यालय को पिछले एक वर्ष की अवधि में अंतर विश्वविद्यालय टूर्नामेंट में शीर्ष प्रदर्शन के लिए दिया जाता है।
इस पुरस्कार का नाम अबुल कलाम आज़ाद के नाम पर रखा गया, जिन्हें आमतौर पर मौलाना आज़ाद के नाम से जाना जाता है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के वरिष्ठ नेताओं में से एक और स्वतंत्र भारत के पहले शिक्षा मंत्री थे मौलाना कलाम आज़ाद। यह युवा मामले और खेल मंत्रालय द्वारा प्रतिवर्ष प्रदान किया जाता है। प्रथम स्थान हासिल करने वाले विश्वविद्यालय को पुरस्कार में एक रोलिंग एमएकेए ट्रॉफी और 15 लाख का नगद पुरस्कार मिलता है। लास्ट में क्वेश्चन पूछा है मैंने आपसे, जिसका आंसर आपको कमेंट करना है। गोल्डन ग्लोब्स 2024 में सर्वश्रेष्ठ निर्देशक मोशन पिक्चर का अवार्ड किसे मिला है? इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट करना है। आई होप, आशा करता हूं साथियों यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू वीडियो पूरा देखने के लिए।